हाई फ्रेंद्स वेलकुम बैक तो माइ चानल क्या आपको मैगी खाना पसंद है मुझे तो है जब भूग लगे कोई भी क्रेविंग ओ मैगी भी चाहिए लेकिन मैं आपके लिए एक ऐसी रेसिपी लेके आए हूँ जो जटपड बनता है मैगी से रिलेटर है तो चलिए हम जल्दी से बनाते है हमारी मैगी भी सबसे पहले हम अपने बटर को मेल्ट कर लेंगे उसके बाद हम अपना मैगी मसाला डालेंगे मैंने यहां पर कोई भी एक्स्ट्रा मसाला यूज नहीं किया है जो आपका नॉमल मसाला आता है मैगी के पकेट में वही डाला ह अगर जिसे मैं देख रही हूं कि मेरे crumbs बन गए हैं मसालों के तो थोड़ा सा मैंने butter or डाल दिया है थाकि वो अच्छे से हमारे मैगी में mix हो जाए एक मैगी crush करके डाल दिया है तो basically हम यह पर एक portion मैगी का बना रहे हैं अगर आप 2-3 packet बनाना चाहते हैं तो similarly आप 2-3 packet मसाले और सब चीज उसी according डाल के इसको अच्छे से आपको चलाते रहना है ताकि ऐसे नहीं हो कि एक तरफ से ज्यादा सिख जाए एक तरफ से कम थोड़ का जो मैगी है वो अच्छे से सिख गया है अब हम हमारा मसाला बनाएंगे इसके लिए मैंने अराउंड 5 टेबल स्पून वेजी लिया है यहां पे मैंने कैप्सकिम, क्यारट, कॉन और अनियन लिया है आप चाहो तो कोई भी वेजी ले सकते हो जो आपका मन है आपको फ्लावर डालने है आप डाल सकते हो एनी वेजी यू वांट तो जैसे ब्रुकुली हो क्या बट मुझे तो बस यही अच्छा लगता है तो आप अगर आप जादा स्पाइसी खाते हो तो आपस में थोबसा ग्रीन चिली आड कर सकते हो या परी-परी पाउडर आड कर सकते ह हो पर समारे के मागी को इसमें दालें अच्छे से मिक्स करें अगर आप कोई बना रहे हैं तो आप मागी इसेक के अलग से रख लीजी है डब्बे में यह मसारा बनाके अलग से रख लीजे और on the moment मिक्स करें एन सर्फ करिये ताकि हमारे नूडल्स क्रिस्पी रहे और प्रच पेपर पाउडर ड्रिजल कर देजे आपका मागी भेल रेडी है अगर आपको यह चैनल अच्छा लग रहा है तो प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब तो मैं चैनल थैंक यू फो वच्छ आप